श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि महाशिवरात्रि का जो पर्व है वो बहुत ही जल्दी आने वाला है और दो हर महीने आती है, पर महाशिवरात्रि साल में एक बार आती है, जो कि इस साल 1 मार्च 2022 को मतलब मार्च महीने के पहले दिन पड़ रही है। और दोस्तों महाशिवरात्रि का जो महत्व होता है वो आप लोग सोच भी नहीं सकते कितना बड़ा होता है, क्योंकि दोस्तों महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की शिवलिंग पर शिव जी को कोई भी चीज़ जो कि शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित होती है, वो छोटी से छोटी चीज़ अगर आप लोग समर्पित कर रहे हैं अपने भाव से, अपने मन से, आपके पास कुछ नहीं है, आप छोटा सा चावल का दाना भी अगर शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर रहे हैं महाशिवरात्रि के दिन, आप नहीं जानते कि भगवान शिव आपको क्या देने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको जो बेर वाला उपाय है वो हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि आप लोग बेर वाले उपाय को जो है ज़्यादातर करने वाले हैं लोग, क्योंकि कई लोगों ने जो है इसके ऊपर कुछ सवाल भी पूछे हैं, तो हम आपको बेर वाला उपाय बता देते हैं जो कि आपको महाशिवरात्रि के दिन करना है। तो दोस्तों बेर, महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की शिवलिंग पर बेर चढ़ाने का मतलब है कि आप अपने घर में कभी किसी चीज़ की, मतलब आप अपने घर में जो है सभी भरपूर चीज़ों का मतलब यहाँ पर उपाय कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? जब आप लोग महाशिवरात्रि के दिन जिस भी समय आप लोग पूजा करने जाए, महाशिवरात्रि के दिन कोई रोक टोक नहीं है, किसी भी मतलब 24 घंटे रहेगी महाशिवरात्रि, उस 24 घंटे में आप किसी भी समय जाइए शिव जी की शिवलिंग के ऊपर अपनी पूजन अर्चना जो भी कर रहे हैं वो करिए, बेर समर्पित करके आइए। ठीक है, कितने बेर समर्पित करना है वो आप अपने भाव से, जितने आपसे हो जाएं, जितने आपको मिल जाएं, उतने बेर आपको शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके आना है। ठीक है, ऐसा नहीं कि एक दो जो जितना आपको मिल जाए, जितना आपके भाव से हो जाए। जाना है महाशिवरात्रि के दिन किसी भी समय, सुबह या प्रदोष के समय या किसी भी समय 24 घंटे में से आपको शिव जी की शिवलिंग के ऊपर बेरों को समर्पित करना है। अब इस बेर को समर्पित करने से क्या होता है वो आप लोग सुनिए। दोस्तों अगर आप लोग महाशिवरात्रि के दिन शिव जी को बेर समर्पित करते हैं, शिवलिंग पर बेर समर्पित करते हैं, तो आपके घर में कभी धन धान्य की कमी नहीं होगी, महालक्ष्मी हमेशा आपसे प्रसन्न रहेगी। साथ ही में आपके घर में कभी भी सुख समृद्धि की कमी नहीं रहेगी। आपके घर में लड़ाई झगड़े होते हैं ना, वो भी बंद हो जाएंगे। करके देखिएगा ज़रूर, सिर्फ बेर बता रहा हूँ आपको, कोई मतलब अगर आपसे ज़्यादा बेल पत्री लोटा जल ना चढ़ाया जाता हो, बस बेर चढ़ा के आ जाओ, कुछ नहीं करना। महाशिवरात्रि के दिन बेर चढ़ा के आ जाओ। बेर के साथ में आप लोग बेलपत्री, एक लोटा जल जो आप चढ़ाना चाहें वो चढ़ाएं, पर बेर अवश्य चढ़ाएं, क्योंकि बेरों का महत्व बहुत ही बड़ा है महाशिवरात्रि के दिन। तो करके ज़रूर देखिएगा। और जब आप लोग बेर चढ़ा रहे हो तो उस समय जो है अपने मतलब मन से भगवान को ज़रूर प्रार्थना कीजिए कि भगवान हमारे घर में ये समस्या है तो इस समस्या को आप दूर करें। दोस्तों आपके घर में कभी किसी चीज़ की नहीं कमी नहीं होने वाली है इस बेर वाले उपाय को करने के बाद। और दोस्तों हमने आपको एक उपाय और बताया था जो कि आपके पेट से जुड़ी हुई समस्या से था। मतलब अगर आप लोग बेर वाला उपाय कर रहे हैं, ये बेर चढ़ाने का उपाय है, मतलब बेर चढ़ाने से आपके घर में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। महाशिवरात्रि में अगर आप बेर चढ़ाते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत कुछ भगवान शिव देने वाले हैं। अब उसी बेर को उठाकर खाने से क्या होता है वो आप लोग सुनिए। जिसके पेट में समस्या हो, जिसके मतलब शरीर के जो पेट होता है ना, पेट से जुड़ी कोई भी समस्या हो, गैस, एसिडिटी, कुछ भी समस्या हो पेट से जुड़ी हुई, उसको क्या करना चाहिए, उसको शिवरात्रि के दिन, महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेर, या आप खुद चढ़ाइए, कुछ समय रखे रहने दीजिए, 10-15 मिनट आधे घंटे तक, उसी बेर को आपको उठाना है। और अगर ऐसा ना मतलब उठा ना पाएँ तो पहले से चढ़ा हुआ बेर, शिव जी की शिवलिंग पर चढ़ा हुआ बेर, उसे आपको उठाना है, घर लाना है और उस व्यक्ति को खिला देना है जिस व्यक्ति को पेट से जुड़ी हुई समस्या होगी। आधे घंटे के अंदर आपकी वह समस्या में आपको अंतर देखने को मिल जाएगा। इतनी शक्ति है उस शिवलिंग पर चढ़े हुए बेर की, ठीक है। तो करके अवश्य देखिए, कोई भी सवाल हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा दोस्तों। हम उपाय पंडित प्रदीप मिश्रा जी वाले बताते हैं और कोई से नहीं बताते। ये खुद ये जो उपाय हमने आपको बताया, खुद श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने अपनी एक एक बात अपनी शिव महापुराण कथा में बताई है। तो करके देखिए इस उपाय को और हमें कमेंट करके जरूर बताइए। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।